कम्याय विदेशी महिला की मौत हो गई, मुखे गुंबद पर जाते समय पेहोश होकर महिला गिर गई थी जिसके वेज़ से उसकी मौत हो गई ताज पैच ताज दीज़ार में महिला के साथ आया था दस लोगों का ग्रूप इसी पर अधिक जानकारी के लिए हमारे समधाता गोपाल शर्मा हमारे साथ जोड़ चुके हैं जी गोपाल कब की घटना बताई जा रही है क्या है पूर जानकारी देखी करीवन नौ से दस बजे की घटना है और यहां पर ताज का दीदार करने यह तस लोगों के साथ एक कुपूरा ग्रूप आया था जिस तरह से देखा जा रहा है कि महला पहीं ब्रक्त की 77 एर की महला की उम्र बताई जा रही है जिसके चलते वो जो कह सकते हैं कि जब मुख गुवम्मत पर जा रही ती तो वहां अचानक वेवस हो गई थी जिसकी बज़े से गिरने की बज़े से उसकी मौत हो गई थी अलाके मौत की परटक बिदेशी महिला की सुचना मिलते ही मौके पर पुलिस और जो साथ टीम की वहाँ जो ताज महिल पर साथ पीम है वो मौके पर पहुचकर उन्हें महिला को पहले प्रास्में कुपचाज देने की जरुवत की देखी लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी और मायला की मौत कह सकते हैं कि ताज महिल के परसत के अंदर ही हो पर इसके साथ ताज का दीदार करने आए थी जो दस लोगों का ग्रोप आया था क्या उसमें उनके परिजन भी शामिल थे जी आपको बता दू कि जिस तरह से यहां पर जो लोग थे उनके जो आर्थाष के जो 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 मैमार के जो लोग थे उनके जो फ्रेंड्स और परजन आपका इनके साथ ताज का दीदार करने आ थी लेकिन किसी को नहीं पता था कि इस तरह की जो इसकी ऋक्रतिती है नजर आ रहा है का जो कैमरे के सामने अभी कुछ नहीं बोल रहे हैं अगर पुलिस की बात की जाए तो पुलिस अभी इसमें जाच कर रही है किस तरह की है और किस बज़े से महिला की आखिर मौत हुई है ये पोस्ट माटम के बाद ही पता चलेगा जिस तरह से अभी पूरी प पर जाते समय बेहोश होकर महिला गेर गई थी जिसकी कारण की मौत हो गई तास दीदान में महिला के साथ 10 लोगों का ग्रोप आया था जिसमें उसके परिज़न मी शामिल है विदेशी महिला पर रेटक की मौत तो होते ही मौकी पर पुलिस पहुच गई है अब पोस्ट के बाद ही मौत के कारणों का पता लगाया जा सकता है